नमस्कार मेरे पशुपालक साथियों, आज एक छोटे से विषय पे बात करने के लिए जो है आप भाइयों के सामने जो है मैं आया हूँ कैमरे के सामने। तो एक छोटा सा पॉइंट है गिर और गिरलैंडो के बारे में। बहुत सारे जो भाई हैं उनको Confusion है, बहुत बार हमें कई वीडियो में भी देखने को मिलता है और ये टॉपिक बड़ा गरम गर्मा गर्म विषय है कि इंडिया से ब्राज़ील वाले गिर लेके गए और उन्होंने उस गिर को एक सौ बीस, सौ अस्सी किलो तक लेके चले गए। बड़े बड़े अडर की गाय जो आपको गिरलैंडो देखने को मिलती हैं। बहुत सारे भाई गिरलैंडो का सीमन भी लेते हैं और सीमन के लिए भी भागते फिरते रहते हैं। तो ये एक छोटा सा टॉपिक है। सारे के सारे भाई सबसे पहले वीडियो लाइक कर दो और Subscribe कर दो Channel को यूट्यूब पे जो भाई देख रहे हैं, और जो भाई फेसबुक पे देख रहे हैं वो हमारे पेज को फॉलो कर लो। तो ये जो टॉपिक है गिर और गिरलैंडो का, इस टॉपिक पे मैं बात करूं तो जैसा कि मैंने पहले कहा कि बहुत सारे भाई ये बोलते हैं कि गिर को ब्राज़ील वाले लेके चले गए और उन्होंने एक सौ सौ किलो तक उसको पहुंचा दिया। ये एक आ, सही बात नहीं है, मैं आपको सा, साफ साफ बता दूं, क्योंकि सबसे पहले जब हम इस टॉपिक पे बात करें तो हमें गिर और गिरलैंडो दोनों को समझना पड़ेगा। गिर जो ब्रीड है, जो अपनी देसी नस्लें हैं, वो एक गरीब गिर ब्रीड है, और जो गिरलैंडो है वो गिर से टोटली डिफरेंट ब्रीड है। अगर बॉडी स्ट्रक्चर वैसा आ गया या थोड़ी बहुत मार्किंग वैसी आने से कोई आ, आ, गिर नहीं बन जाती है। दोनों एक अलग अलग विषय हैं और अलग अलग टॉपिक हैं और काफ़ी बड़ा ये टॉपिक है अगर समझने की बात करें तो। अगर गिरलैंडो की आप बात करें, पहले गिर की बात करते हैं, जैसे अपना गुजरात की ये ब्रीड है और ब्राज़ील और इंडिया का लगभग इन्वायरमेंट एक जैसा है, और ब्राज़ील में जो खुला चरने का जो सिस्टम है वो बहुत बड़ा है, जनसंख्या कम है और ज़मीनें काफ़ी बड़ी हैं, बारिश भी बहुत होती है, घास भी ज़्यादा उगता है। तो जब आज से मेरे ख्याल से अठारह सौ ये पचास या साठ के बीच की बात है, जहाँ तक मेरा आइडिया है, जो मैंने सुना है समझा है, उस टाइम पे ब्राज़ील वाले जो है इंडिया में आए और उन्होंने जो यहाँ से पशुधन थोड़ा बहुत उस टाइम पे लेके जाना शुरू किया, और उन्नीस सौ अट्ठावन के बाद भी काफ़ी सारे पशु जो है वो गिर यहाँ से इंडिया से वहाँ गई है। वहाँ भैंसें भी गई हैं, गिर भी गई हैं, काफ़ी सारी ब्रीड गई हैं। और गिर की बात करूँ तो गुजरात की ब्रीड है और लगभग लगभग 10 किलो से लेके और 30 किलो के बीच में, देखो जी 30 किलो एक्सेप्शनल बात है, जैसे आप murrah में करते हैं कि लगभग भैंसें जो हैं 10 किलो से लेके 20 22 25 किलो की होती हैं, लेकिन कोई एक्सेप्शनल भैंसें होती हैं जो 30 किलो क्रॉस करती हैं, तो वही हाल जो है वो अपने गिर का है।
दस किलो पंद्रह किलो से लेके और तीस किलो तक जो की गाय जो है वो गिर की अपने को देखने को मिल जाती हैं। और गिरलैंडो की बात करें तो गिरलैंडो जो ब्राज़ील में देखो काम बहुत हुआ है पशुपालन पे, ये आप नहीं कह सकते कि वहाँ काम नहीं हुआ है, लेकिन गिरलैंडो उन्होंने एचएफ और गिर दोनों को मिक्स करके वो ब्रीड बनाई है। वो क्रॉस ब्रीड जो है वो आ, है, प्योर ब्रीड नहीं है। एचएफ और गिर का क्रॉस जब उन्होंने किया तो जो है वो गिरलैंडो ब्रीड उन्होंने एक अलग से मैं कहूँगा उसका प्रोडक्शन ही किया है। वो कोई स्पेशल ऐसा नहीं है कि भाई वहाँ की ब्रीड है या उन्होंने तैयार कर दिया, गिर में कोई ऐसा वैसा चेंज कर दिया। अगर ब्राज़ील की बात करूँ तो ब्राज़ील में जो है पीओआई लिखा जाता है। आज भी बहुत सारे farm हैं ब्राज़ील में, मेरे ख्याल से पाँच छः farm सुनने को मिला है कि पाँच छः farm ऐसे हैं जहाँ पे प्योर गिर पे भी काम हो रहा है, और जो प्योर गिर है वो वहाँ भी उतना ही दूध दे रही है आज भी। मान के चलो तीस पैंतीस किलो तक वो गए हैं, और यहाँ से जो गाय लेके गए थे उसमें सुधार ज़रूर किया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि प्योर गिर जो है वो वहाँ। एक बात और, आप अगर वहाँ की वीडियो वगैरह उठा के देखोगे तो वहाँ जो प्योर गिर है उसके ऊपर पीओआई लिखते हैं, वो प्योर ओरिजिन ऑफ इंडिया, तो उसका ओरिजिन जो है वो इंडिया है। उसके जीन में उन्होंने दूसरा कोई जीन नहीं डाला है, कोई और ब्लड नहीं मिल मिला है। तो ये वहाँ की, वहाँ भी तैयार तो कर रहे हैं ब्रीड, लेकिन जो इंडियन ब्रीड है, जो प्योर इंडियन ब्रीड है, उसको वो पीओआई लिखते हैं, pure pure origin of India. और जो गिरलैंडो है वो एक अलग मैटर है। तो जितने भी मेरे पशुपालक साथी ये वीडियो देख रहे हैं वो गिरलैंडो और गिर का टॉपिक समझ गए होंगे। दोनों एक अलग अलग ब्रीड हैं, अलग अलग काम है दोनों का। और ये मैं कोई देखो इस चक्कर में नहीं पड़ेंगे कि देसी नस्लें अच्छी हैं विदेशी नस्लें अच्छी है। जो जिस धरती की नस्ल है ना, जैसे जिस इन्वायरमेंट में वो पली बड़ी है, जैसे अपना इंडिया का इन्वायरमेंट है, गिर अपने गुजरात की ब्रीड है, थार पारकर राजस्थान की ब्रीड है, हरियाणा जो है हरियाणा की ब्रीड है, साहिवाल जो है अपने पंजाब की, साथ लगते पाकिस्तान की ब्रीड है। जहाँ जैसा इन्वायरमेंट होता है उसी तरह की नस्लें जो हैं वो पाई जाती हैं, गाय की हो चाहे भैंस की हो। तो गाय अपनी जो देसी है वो तो देखो हमेशा से ही आपा सारे इंडियन जो है वो माता का माँ के तौर पे उसे देखते हैं। तो गिर और गिरलैंडो दोनों एक अलग अलग टॉपिक हैं, अलग अलग दोनों नस्ल भी अलग अलग हैं, ब्रीड भी अलग अलग हैं, दोनों जो ब्रीड अलग अलग हैं दोनों, ये बात आप सारे भाई समझें। और गिर का साथ गिरलैंडो का कंपैरिजन ना करें। जो भाई ये भी कहते हैं कि murrah को हम बहुत आगे लेके जाएंगे, एक एक टाइम एक दिन ऐसा आता है, अगर मैं काफ़ी बार ये बात ग्रुप में बैठ के जब आप बैठते हैं सारे भाई तो करते हैं कि जी जब देश में खाने की भी समस्या थी तो हमारे जो प्रधानमंत्री स्वर्गीय लाल बहादुर शास्त्री जी ने कहा था कि जी आप एक दिन का व्रत रखो सारे देशवासी, तब जाके देश में अनाज जो है, जब अकाल पड़ते थे, सूखे पड़ते थे, उस टाइम की बात है। लेकिन आज ऐसा दिन भी आया है जब देश में सारी जगह गेहूं के जितने भी भंडार जहां भी स्टोरेज स्टोर करते हैं वो दो दो तीन तीन साल का गेहूं भी अपने पास पड़ा है, बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन गेहूं की हो रही है। तो आज कुछ किसान ऐसे भी हैं जो जो उस गेहूं का जो आज मान के चलो सत्तर अस्सी मण मण का मतलब एक एक मण में चालीस किलो हो गया, तो हमारे हरियाणा में मण ही बोला जाता है लगभग, जहां सत्तर सत्तर अस्सी किलो तक, पचास किलो से लेके सत्तर मण तक जो है वो चले गए हैं उसकी प्रोडक्शन में गेहूं की। लेकिन दोबारा से जब लोगों लोगों में जागरूकता आई, बीमारी भाई क्यों पैदा हो रही है, हम यूरिया ना डालें, पेस्टिसाइड ना डालें, तो फिर वो organic की तरफ आ गए। और organic गेहूं जब उगाना शुरू किया तो वही बीस पच्चीस मण, दस मण, पंद्रह मण से लेके बीस पच्चीस मण तक जो है एक एकड़ में पैदावार होती है। और दोबारा से हम अपने घरों में, हर किसान तो मेरे ख्याल से आज जो अवेयर है वो घर में जो गेहूं खाता है वो लगभग लगभग organic पैदा करके ही खाता है। तो वही हाल जो है, जिस दिन हम ऐसे लेवल पे पहुंच जाएंगे जब दूध की जो प्रोडक्शन है वो अपनी अपनी जो आबादी है उसके हिसाब से लगभग लगभग बराबर हो जाएगी, तो लोग फिर दूध की क्वालिटी की बात करेंगे। बहुत सारे पशुपालक साथी जो अपने घर पे पशु रखते हैं, गाय रखते हैं, वो तो उस का उस चीज़ पे आज भी काम कर रहे हैं। लेकिन ये एक बहुत बड़ा टॉपिक हो जाएगा अगर इस पे बात करें तो। फिर हम दूध की क्वालिटी देखेंगे, भाई organic दूध आप पिए, वो गाय खाए भी organic, उसको तूड़ा भी हम organic दें और देसी नस्लें हों। हम 25 किलो गाय, 25 किलो वाली गीर या मान के चलो 25 किलो वाली भैंस या 25 किलो वाली थार पारकर हरियाणा, उनकी जगह हम 12 14 15 किलो की गायें उसको थोड़ा कम पे ले आएँ और दूध अच्छा लें, अपना पशु भी स्वस्थ रहे। क्योंकि ज़्यादा फीड डालेंगे, ज़्यादा उसके ऊपर उस मशीन को ज़्यादा काम करना पड़ेगा फीड खिला खिला के, तो वो उसकी उम्र भी, लाइफ भी कम हो जाती है। तो ये काफ़ी एक लंबा चौड़ा विषय है जी, उस तो वहाँ तक आप अभी नहीं पहुँचे हैं, क्योंकि आज तो देश में ऐसा हाल है कि जहाँ दूध की प्रोडक्शन लगभग 40 परसेंट के आसपास है, तो 60 परसेंट दूध आप या तो पाउडरों से बना रहे हैं या जो है नकली, बहुत सारी जगह जो मेट्रो सिटी हैं वहाँ नकली जो है केमिकलों से बन के दूध जा रहा है। जो छोटे शहर हैं, जो गांव हैं, वहाँ तो ये समस्या नहीं है, लेकिन शहरों में है। तो ये गिर और गिरलैंडो का मेन टॉपिक था मेरा जो आज जो मैं आपको बताना चाह चाह रहा था। ये दोनों नस्लें अलग, दोनों ब्रीड जो हैं वो अलग अलग हैं और अपने को ये एक फ़र्क जो है वो समझना पड़ेगा। और आपा ये कंपैरिजन ना करें कि भाई।
गीर और गीर को उन्होंने जो ब्राज़ील वाले हैं उन्होंने 170 किलो तक पहुंचा दिया, ये कंपैरिजन एक सौ सत्ताईस किलो तक पहुंचा दिया, ये कंपैरिजन नहीं है, सही नहीं है। तो गीर अपनी देसी नस्ल है और देसी नस्लों को आप संभाल के रखें। छोटा सा दो मिनट और आप भाइयों के लूँगा, जितने भी पशुपालक साथी ये वीडियो देख रहे हैं, जो जिस भी ब्रीड पे काम कर रहे हो आप, चाहे गिर पे कर रहे हो, चाहे थार पारकर पे कर रहे हो, चाहे हरियाणा पे कर रहे हो, चाहे Murrah भैंस पे कर रहे हो, उसी नस्ल के सांड जो अच्छे से अच्छा सांड हो उसका सीमन का आप प्रयोग करें। उनको ब्रीड को क्रॉस ना करें, उनको मिक्स ना करें। जो ब्रीड अपने पास है उसके जीन को ज़्यादा वो ना करें, मिक्स ना करें। जैसे एचएफ पे जर्सी रख दिया, जर्सी पे एचएफ रख दिया, या साहिवाल पे जर्सी रख दिया, ऐसा ना करें। क्योंकि आज उस लेवल पे आप पहुंच चुके हैं कि लगभग सारी ब्रीडों के अपने पास टॉप से टॉप बुल जो हैं हर पशुपालकों के फार्मों पे खड़े हैं, कहीं सीमन बैंकों पे खड़े हैं। तो आप उसी नस्ल को आगे लेके जाएं, उसी में सुधार करें, उसी का सारा कुछ आप देखें और इन नस्लों को जो है वो क्रॉस ना करें। उस जिस जिस नस्ल, जैसे थार पारकर की आप बात करें तो थार पारकर पे हरियाणा यूज ना करो, साहिवाल ना करो, उसी ब्रीड का अच्छा नंदी आप यूज करो। ये मैं ज़रूर आप भाइयों से रिक्वेस्ट करना चाहना चाहूँगा, कहना चाहूँगा। कैसा लगा वीडियो कमेंट्स करके ज़रूर बताना। और ये जो वीडियो है सारे भाई इसको लाइक कर दो, और आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, जानकारी वाला लगा हो, तो सारी जगह इसको शेयर कर दो। सारे भाइयों को राम राम मेरी तरफ से, नमस्कार।